नमस्कार। इस वीडियो में आप देखने वाले हैं, रोड पर पानी अगर ज़्यादा जमा हो जाए और इतना जमा हो जाए कि जिसके अंदर ऑटो चलने के बाद में ऑटो की पूरी Tyre डूब जाए तो एक बार अगर Tyre पूरा पानी में डूब गया, उसके बाद बाहर निकलने के बाद में ऑटो की जो break है वो बिल्कुल लगती नहीं है। और वह क्यों नहीं लगती है, उसका कारण यही है कि लाइनर पूरी तरह से पानी में जब भीग जाता है तो कुछ टाइम के लिए break नहीं लगती है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए और किस तरह से गाड़ी को चलाना चाहिए? तो देखिए, अगर ऐसा कभी सिचुएशन आता है कि ऑटो को आपको ऐसे जगह से चलाना पड़े जहाँ पानी जमा है और ऑटो की पूरी Tyre पानी के अंदर डूब जाए तो ऐसे रास्ते से निकलने के बाद में थोड़ा टाइम के लिए आपको break को बार बार मारना छोड़ना चाहिए। ऐसा करने से लाइनर जल्दी सूख जाता है और इस तरह से अगर आप break को पंपिंग करके चलाएँगे तो एकदम बिल्कुल संभाल के आराम से धीरे से चलाना चाहिए और break को बार बार दबाना छोड़ना चाहिए। तो ऐसे में लाइनर जल्दी सूख जाता है और फिर से break सामान्य रूप से काम करने लग जाती है। उसमें break को किसी प्रकार का रिपेयरिंग की कोई ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ़ break को बार बार पंपिंग करने से लाइनर सूख जाता है और फिर से break लगने लगती है। तो दोस्तों, इस तरह से बरसात में कभी Tyre अगर डूब जाए, पानी जमा है जहाँ पर ज़्यादा, ऐसे जगह से अगर गाड़ी को चलाना पड़े तो बाद में आप इसी तरह से अपने ऑटो के लाइनर को बार बार break मार छोड़ करके सुखा सकते हैं और फिर से break सामान्य रूप से काम करने लगेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतने ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।